प्यारे बच्चों, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि कल के लेक्चर में हमने एक्सरसाइज 3.5 के जो भी न्यूमेरिकल थे वो एंड कर लेते। बात करें 3.6 की, तो उसके फर्स्ट क्वेश्चन के हमारे टोटल 8 पार्ट थे, वो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। उसके बाद आज हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 2। इसके क्वेश्चन नंबर 2 में 3 पार्ट है, वो तीनों पार्ट कर देंगे और 3.6 भी कंप्लीट हो जाएगी। यानी कि बेटा हमने हर एक चैप्टर में अभी तक हम मैथ्स में आपको chapter first, chapter second, chapter third करा चुके हैं और हर एक में मैंने आपको हर एक क्वेश्चन कराया, यानी एक भी क्वेश्चन हमने स्किप नहीं किया। तो अगर किसी बच्चों को पुराने लेक्चर्स देखने हैं तो उन हर एक लेक्चर का, हर एक टॉपिक का लिंक आज के वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, है ना। और अगर आपको कोई कोई क्वेरी है, वो डाउट है, और या आप हम हमसे या हमारे कोचिंग सेंटर से जुड़ना चाहते हैं तो आप इन दो नंबर पर हमें मैसेज या कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। चलिए सर बढ़ते हैं आज के टॉपिक उसकी तरफ। कह रहे formulate the following problem as pair of pair of equations and hence find their solution. मतलब मुझे कुछ वही कुछ वर्ड प्रॉब्लम दिए हुए हैं और उन इनको मुझे इक्वेशन के फॉर्म में लिखना है, ठीक है, और फिर उनका सॉल्यूशन में निकालना है। देखो बेटा, आप लोग जानते हैं कि हम हर एक इक्वेशन को पहले एक्सप्लेन करते हैं, फिर उसको डीपली समझाते हैं। मतलब एक्सप्लेन करने के बाद उसको आ, है ना, डीपली उसको जितना हो सकता है कोशिश करते हैं कि डीपली एक्सप्लेन किया जाए उसको। तो इसलिए हमारे जो एक क्वेश्चन होता है ना, उसमें कम से कम 15 से 20 मिनट लग जाते हैं, ठीक है, और उतना बनता है। ताकि मैं चाहता हूँ अगर मैं एक बार आपको समझा दूँ तो आपको दोबारा उस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने में डाउट ना हो या दिक्कत नहीं आए, ठीक है सर। चलिए सर इसको शुरू करते हैं। और हर हर एक क्वेश्चन में ना हमें कुछ नया सीखने को ही मिलेगा, मतलब नई चीज़ कुछ सीखने को पक्का हमें मिलेगी हर एक क्वेश्चन में। देखिए सर इसमें इसको देखते हैं। Ritu can row down stream 20 kilometre in two hours and up stream in 4 kilometre in 2 hours, find her speed of rowing in still water of current. ये जो ऐसे वाले क्वेश्चन होते हैं ना बेटा, कैसे वाले, डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम वाले क्वेश्चन, इनका भी एक मतलब एक कैटेगरी है। कैटेगरी मतलब जैसे मैं बताता हूँ क्वेश्चनों की कैटेगरी कैसे आती है। एक तो आपने अभी तक किए ना फ्रैक्शन वाले क्वेश्चन ना, फ्रैक्शन है ना, कि इसका फ्रैक्शन में 2 जोड़ देते हैं, 3 माइनस कर देते हैं। भिन्न वाले क्वेश्चन बहुत सारे होते हैं किए आपने, एक फ्रैक्शन वाले क्वेश्चन हो गए। नंबर 2 जैसे आपको हो गए एज वाले क्वेश्चन है ना, कि फादर की एज मदर की एज डबल हो गई, हाफ हो गई, 2 टाइम्स बाद, 2 साल पहले, 3 साल पहले, एज रिलेटेड प्रॉब्लम 2 टाइप का हो गए। थर्ड टाइप का आपका <laughs> जो हमने अभी तक कर, कर लिया है 2 डिजिट वाले ना, 2 डिजिट की संख्या दी हुई है उसका, है ना, 2 अंकों की संख्या वाले क्वेश्चन, ऐसे कुछ किए हमने, 3 कैटेगरी हमने किए। ये फोर्थ कैटेगरी मतलब जो बेसिकली है ना, जिनकी कैटेगरी बन जाती है, फोर्थ कैटेगरी में आते हैं स्पीड डिस्टेंस वाले क्वेश्चन आते हैं। स्पीड डिस्टेंस वाला भी करेंगे हम। एक और कैटेगरी आती है ऐसे वाला, अप स्ट्रीम डाउन स्ट्रीम, यानी कि बोट वाले क्वेश्चन, जहाँ पर बोट वाले क्वेश्चन की बात हो रहा होगा कि हमारी नाव जा रही होगी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे, यानी अप स्ट्रीम डाउन स्ट्रीम। इसका बोलते हैं धारा के अनुकूल धारा के प्रतिकूल। तो ऐसे क्वेश्चन में हमें देखने को मिलेंगे। यह कह रहा है Ritu can row down stream in twenty kilometre in two hours. Down stream का मतलब होता है बेटा जिधर को पानी जा रहा होता है उधर को, मतलब जहां को पानी का फ्लो होता है, इसे बोलते हैं धारा के अनुकूल। मतलब जैसे पानी ऐसे जा रहा है ना, अगर पानी ऊपर से नीचे फ्लो हो रहा है तो यानी आपकी नाव भी ऊपर से नीचे जा रही है। तो इस डाउन स्ट्रीम का मतलब जिधर को पानी जा रहा होता है, अगर हमारी नाव भी उधर उधर को ही जा रही है, उसे बोलते हैं डाउन स्ट्रीम। तो अगर जो ऋतु है, अगर उसकी गाड़ी, गाड़ी मतलब नाव धारा के अनु अनुकूल जाती है, डाउन स्ट्रीम में जाती है, तो 20 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करने में दो घंटे लेती है। ठीक है sir. And up stream, and up stream, अगर वो आती अप स्ट्रीम में, बेटा अप स्ट्रीम का मतलब होता है ना कि जैसे अभी पहले गाड़ी गई थी ऐसे इधर की तरफ, मतलब पानी भी इधर को जा रहा था तो गाड़ी भी इधर को जा रही थी। अब अप स्ट्रीम में क्या हो रहा होगा, पानी तो इधर को जा रहा होगा पर गाड़ी ऊपर क्या आ रही होगी, पानी तो डाउन जा रहा होगा पर गाड़ी ऊपर को आ रही होगी। यानी कि जब ना हमारी गाड़ी, गाड़ी तो नहीं बोल सकते हैं, बोट बोल सकते हैं, जब हमारी बोट ना वाटर के डायरेक्शन के अपोजिट में आए तो अप स्ट्रीम है। तो अप स्ट्रीम में क्या होता है, चार घंटे, चार किलोमीटर का डिस्टेंस, चार किलोमीटर का जो डिस्टेंस है वो सर क्या करती है, दो घंटे में कवर करती है। चार किलोमीटर का डिस्टेंस क्या करती है, दो घंटे में कवर करती है। ठीक है, है ना, ठीक है। तो यानी कि find the her speed rowing in water, rowing in still water of current. देखो इस, इस तरह के क्वेश्चन को मैं आपको डिटेल में समझा रहा हूँ, डिटेल में समझा रहा हूँ एकदम, आप बस देखते रहिए। आप कॉमन सेंस लगाइए, दिख रहा होगा आपको कि ये दो घंटे में जब जिधर पानी जा रहा है, अगर नाव भी उधर को ही जा रही है तो दो घंटे में बीस किलोमीटर जा पा रहा है। और अगर वाटर के अपोजिट डायरेक्शन में आ रहा है, वाटर जा रहा है इधर को, नाव आ रही है इधर को, तब ये दो घंटे में सिर्फ चार किलोमीटर ही जा पा रहा है। वो देख रहे हैं आप। Find the speed of rowing in still water, still water of the current. मतलब यहाँ पर मुझे दो चीज़ बतानी है। यहाँ पर यहाँ पर ये मुझे कह रहा है कि find speed of rowing in still water and speed of current. मतलब मुझे यहाँ दो चीज़ बतानी है। एक तो नाव की स्पीड क्या होगी, यानी बोट की स्पीड। यहाँ बोट के बारे में बोला नहीं गया है तो हम मान कर चल रहे हैं रितु किसी बोट से जा, किसी नाव से जा रही होगी, तो मुझे यहाँ पर एक बतानी है नाव की चाल क्या है और पानी की चाल क्या है, कि नाव किस स्पीड से जा रही है और पानी किस स्पीड से जा रही है।
प्यारे बच्चों, मैंने आपको पहले बोला था इस तरह के क्वेश्चन की कैटेगरी अलग होती है, तो इसको ध्यान से सुनो। इस तरह के आपको बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे। तो जब भी आपको अप स्ट्रीम डाउन स्ट्रीम, जब भी आपको अप स्ट्रीम डाउन स्ट्रीम वाला सवाल दिखे ना, वहाँ पर शुरुआत में आपको चार लाइन तो फिक्स है कि वही आएगी हर बार, चार लाइन तो हर बार फिक्स है वही आएगी। मतलब क्या मतलब सर आपका? देखो सबसे पहले क्या करते हैं ना, जो चीज़ पानी में तैर रही है, जो चीज़ पानी में तैर रही है पहले उसकी स्पीड लेट करते हैं। मतलब जैसे मैंने कहा बोट है, यहाँ मैं बोट की बात कर रहा हूँ, नाव की है, तो पहले देखेंगे नाव की स्पीड क्या होगी। Let speed of boat in still water, water किसमें, अगर मैं किलोमीटर पर आवर की बात करूँ, है ना, क्या, क्या ले रहे हैं हम, एक्स ले रहे हैं। Sir let the speed of boat in still water be x. Hindi में माना कि नाव की चाल शांत जल में। सर इसका मतलब क्या है sir, speed of boat in still water. देखो बेटा, मैं ये मानकर चल रहा हूँ कि अगर मैं अपने नाव को, अगर मैं अपने नाव को स्टिल वाटर में चलाता हूँ, स्टिल वाटर का मतलब होता है कि रुका हुआ पानी। जैसे कि मान के चलो एक तालाब होता है, तो तालाब में पानी, क्या तालाब में पानी तैर, तैरता हुआ जाता है क्या? नहीं, सिर्फ तालाब में पानी क्या रहता है, एक जगह इकट्ठा रहता है। तो मैं कह रहा हूँ कि अगर मैं अपने तालाब को, सॉरी, अगर मैं अपने नाव को तालाब में चलाऊंगा, जब भी मैं नाव को तालाब में चलाऊंगा तो मुझे क्या करना पड़ेगा, क्या वहाँ पर पानी बहता है, क्या वहाँ पानी चलता जाता वहाँ पर? नहीं। जब भी मैं अपने नाव को तालाब में चलाऊंगा ना, तो वहाँ पर मुझे ताकत लगानी होगी, मतलब मेरे बोट को फोर्स लगाना होगा वहाँ पर। मतलब वहाँ पर हम एक चीज़ देख रहे हैं कि वहाँ पर पानी की स्पीड कुछ नहीं रहेगी। मतलब अगर मुझे अपने नाव को आगे ले जाना है तो क्या करना पड़ेगा सर, मुझे बोट, मतलब बोट को स्टार्ट करना ही पड़ेगा। ये नहीं कि मैंने नाव रख दी, अब मान लो अगर कोई नदी है, नदी में नाव रखोगे तो भाई नाव तो आपकी बह-, बहती जाएगी भाई, पर अगर रुक-, रुके हुए पानी में नाव रखोगे तो अगर आपको नाव को मूव करना है, अगर नाव को आगे बढ़ाना है तो आपको नाव को धक्का देना पड़ेगा, यानी नाव को स्टार्ट करना पड़ेगा, यानी नाव को स्टार्ट करना पड़ेगा, नहीं करना पड़ेगा। तो ये हम क्या देख रहे हैं कि अगर हम अपने किसी भी बोट को स्टिल वाटर में चलाएं, यानी कि रुक, रुके हुए पानी में चलाएं, तो उसकी स्पीड क्या होगी। मतलब अगर मुझे पता करना कि वाकई में नाव किस स्पीड, नाव की वाकई में स्पीड क्या है, तो सबसे पहले हम लेट करते हैं कि उसकी स्पीड ठहरे हुए पानी में क्या है, क्योंकि कोई ठहरा हुआ पानी है, कोई रुका हुआ पानी है, तो अगर मैं वहाँ पर नाव को स्टार्ट करता हूँ और मेरी नाव चलती है तो मैं बता सकता हूँ कि नाव की स्पीड वाकई में क्या है। क्योंकि अगर मैं नाव को बहते हुए पानी में चलाता हूँ तो वहाँ पर नाव की स्पीड हम पता नहीं कर पाएँगे। क्यों? क्योंकि वहाँ पर तो एक तो पानी की स्पीड भी है, वहाँ को, वहाँ पर तो पानी को आगे बढ़ाने में कौन हेल्प कर रहा है, पानी भी तो हेल्प कर रही है। जो नदी होती है, नदी में बहता हुआ पानी होता है, वहाँ पर तो क्या होता है, नाव तो चलता चलता ही है, हमें तो फोर्स तो लगाना पड़ता है, पर साथ साथ कुछ फोर्स तो पानी भी लगाती है ना। वहाँ पता चल पाएगा हमें कि हमारी नाव की स्पीड क्या है? नहीं, हमारे नाव की एक्चुअल में स्पीड क्या है वो हमें कब पता चल पाएगा, जब नाव को चलाएँगे स्टिल वाटर में। यहाँ पर लिखेंगे let the speed of boat in still water be x, kilometre per hour में एक्स मांग लेंगे। पहले लेट करेंगे बेटा, दो वेरिएबल की बात हो रही है तो क्या ये तो नाव की चाल हो गई, फिर ये हो ना, अब एक तो हो गया नाव, फिर हम क्या देख रहे हैं, एक तो है ना वो हो गया, अब स्टीम चला रहे हैं, स्टीम, तो स्टीम मतलब करंट मान लो, कहा ना, करंट पानी में चला रहे हैं, तो let the speed of current, current मतलब पानी, जो पानी है ना, धारा है, पानी की धारा, let the speed of current किसमें, किलोमीटर में ले रहे हैं, किलोमीटर पर आवर में ले रहे हैं, बी वाई, माना कि धारा की चाल, माना कि धारा की चाल क्या मान ली, वाई मान ले। बेटा मैंने एक्स क्या लिया, एक्स मैंने माना कि मेरी नाव की स्पीड है, किसमें, स्टिल वाटर में। वाई क्या है, जो, जो पानी है, है ना, कौन सी पानी, जो नदी का बहता हुआ पानी है ना, क्योंकि हम नाव को कहाँ चला रहे हैं, नाव को बहते हुए पानी में चला रहे हैं। तो ये दो चीज़ तो अगर जब भी आपको डाउन स्ट्रीम अप स्ट्रीम वाले क्वेश्चन आए ना, दो चीज़ तो बेटा लिखनी पड़ेगी आपको, ये दो, दो और दो और बता रहा हूँ, चार चीज, चीज़ें तो आपको लिखनी पड़ेगी कि नाव की स्पीड किसमें, डाउन स्ट्रीम में, और नाव की स्पीड अप स्ट्रीम में। फिर हो गया, नहीं सॉरी माफी चाहता हूँ, ये क्या लिखा मैंने, ये तो मैंने पानी, ये तो नाव की स्पीड लिखी हुई है, ये तो बोट की स्पीड है, ये वाटर की स्पीड है। अब हो गया। अब प्यारे बच्चे देखो, अब यहाँ थर्ड चीज आएगा, speed of boat in, speed of boat in down stream, down stream, ये चीज देखना बड़ी बात है। डाउन स्ट्रीम मतलब देखो बेटा, अगर एक चीज मानो, देखो मेरी नाव आ रही है इधर को, मेरी नाव आ रही है इधर को, नाव आ रही है इधर को, नाव की स्पीड क्या है, एक्स है, एक्स किलोमीटर, और पानी भी इधर को ही आ रहा है, अगर पानी की स्पीड क्या है, वाई, अगर पानी भी इधर को ही आ रहा है और मेरी नाव भी इधर को आ रही है तो उस केस में नाव की स्पीड क्या हो जाएगी? उस केस में speed of boat in still water, तो उस केस में नाव की स्पीड क्या हो जाएगी? दोनों को ऐड कर देंगे। क्या कर देंगे? दोनों को ऐड कर देंगे। जब भी डाउन स्ट्रीम में हमें बोट की स्पीड पता करनी है, जब भी डाउन स्ट्रीम में बोट की स्पीड पता करनी है तो क्या करते हैं बेटा, हम बोट की स्पीड में हम जो वाटर है उसकी स्पीड ऐड कर देते हैं। बोट की स्पीड में हम वाटर या करंट की स्पीड ऐड कर देते हैं। यहाँ पर क्या आ जाएगा सर? ये आ जाएगा एक्स प्लस वाई। क्या आ जाएगा? एक्स प्लस वाई आ जाएगा। सर ये क्या आया? सर एक्स प्लस वाई क्यों आया? क्योंकि सर यहाँ पर डाउन स्ट्रीम में, डाउन स्ट्रीम मतलब धारा के अनुकूल, मतलब जिधर को पानी जा रहा है नाव भी उधर को जा रही है। तो जब नाव किधर को जाए? पानी की दिशा में जाए। जब नाव पानी की दिशा में जाए तब दोनों की स्पीड को ऐड कर देते हैं। तो speed of boat in down stream, यानी कि यहाँ पर लिखना है कि नाव की चाल, नाव की चाल धारा के अनुकूल, नाव की चाल धारा के अनुकूल क्या आ जाएगा? एक्स प्लस वाई आ जाएगा। ठीक है, ये क्या था? ये था नाव की स्पीड। ठीक है, ये था पानी की स्पीड। ये क्या है? जब नाव को हम चलाते हैं डाउन स्ट्रीम में तो दोनों की स्पीड ऐड कर देंगे। ठीक है, अब यहाँ लिखूंगा मैं कि speed of boat, speed of boat in up stream, speed of boat in up stream, यानी कि जो बोट की स्पीड होगी वो अप स्ट्रीम में, अप मतलब उल्टे टाइम। अब क्या हो रहा होगा? अब ऐसा हो रहा होगा, देखो कि नाव तो जा रही है इधर, देखो मान के चलो कि पानी, पानी तो इधर आ रहा है, मतलब पानी की स्पीड वाई है, पानी तो इधर आ रहा है पर नाव जा रही है ऊपर को, पानी इधर को बह रहा है और नाव उल्टा जा रही है। तो इस केस में क्या करना पड़ेगा? थोड़ा नाव को ज़्यादा ताकत लगानी पड़ेगी यार, क्योंकि पानी इधर को बह रहा है और नाव जा रही है उल्ट, उल्टा, नहीं बोलते उल्टे गंगा बह रही है। तो ये नाव तो, पानी तो सही आ रहा है अपने इधर, इधर कोई आ रहा था, नाव उल्टा जा रही है। इस केस में पानी को धक्का लगाना पड़ता थोड़ा सा, पा-, बोट को और ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। तो ये अप स्ट्रीम में, हिंदी में बोलते हैं इसको नाव की चाल धारा के प्रतिकूल, नाव की चाल धारा के प्रतिकूल। तो क्या करेंगे हम, नाव की स्पीड में से बोट की स्पीड में से करंट की स्पीड माइनस करेंगे, यानी कि नाव की स्पीड में से धारा की चाल माइनस कर देंगे, तो X minus Y, X minus Y kilometre per hour आ जाएगा। देखो बेटा, जब भी आपको किसी भी क्वेश्चन में अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम, अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम वाले क्वेश्चन दिखे तो आपको दो चीज़ें तो करनी करनी है, दो नहीं चार चीज़ें। सबसे पहले क्या लिखोगे कि बोट की स्पीड स्टिल वाटर में, नाव की चाल रुके हुए पानी में एक्स किलोमीटर पर आवर हो जाएगा। दूसरा, नाव है तो कहीं पानी भी तो बह रहा होगा, तो पानी, तो स्पीड ऑफ करंट या स्पीड ऑफ वाटर जो भी है किलोमीटर पर आवर में कितना है? वाई है। दो हो गया। अब ये हो गया, अब ज़ाहिर सी बात है, ये तो पानी की स्पीड थी, ये नाव की स्पीड थी, तो नाव को, नाव एक बार जा रही होगी डाउन स्ट्रीम में और नाव एक बार जा रही होगी अप स्ट्रीम में, एक बार डाउन में एक बार अप में। तो क्या करेंगे, जब भी डाउन स्ट्रीम में नाव जाएगी तो क्या करेंगे, नाव की स्पीड में पानी की स्पीड जोड़ देंगे एक्स प्लस वाई। और जब भी क्या होगा, अप स्ट्रीम में नाव जाएगी तो नाव की स्पीड में से, बोट की स्पीड में से क्या कर लेंगे हम, पानी की स्पीड माइनस कर देंगे एक्स माइनस वाई। ये चार लाइन तो लिखनी पड़ती है इस तरह के क्वेश्चन में। अगर लिख लिख कुछ क्वेश्चन समझ नहीं आए ना और डाउन स्ट्रीम अप स्ट्रीम दिख रहा है, ये लिख के आ जाओगे ना बेटा, एक मार्क्स पक्का मिल जाता है, एक मार्क्स पक्का मिल जाता है। अब हो गया प्यारे बच्चों, अब प्यारे बच्चों एक चीज़ हो गया है ना। अच्छा अब एक चीज़ देखो बेटा, ये तो कर लिया हमने ख़त्म, ठीक है। अब देखो बेटा जरा, ये तो हमने लिख, तो ये चीज़ तो लिखने लिखने ही था जो चीज़। अब जरा जो क्वेश्चन में दे रखा क्या क्या कह रहा है वो, डाउन स्ट्रीम करा है ना, डाउन स्ट्रीम में जब नाव डाउन स्ट्रीम में जाती है कितना जाती है, बीस किलोमीटर, कितने घंटे में, दो घंटे में। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ मैं in down stream, in down stream. Hindi वाले बच्चे, हिंदी वाले बच्चे यहाँ लिखेंगे धारा के अनुकूल, और इन अप स्ट्रीम यहाँ क्या लिखेंगे, धारा के प्रतिकूल। डाउन स्ट्रीम में वो कितना डिस्टेंस कवर कर रहा है, ट्वेंटी किलोमीटर। डिस्टेंस है कितना, ट्वेंटी किलोमीटर। कितना टाइम ले रहा है वो, ट्वेंटी किलोमीटर जाने में कितना टाइम ले रहा है, दो घंटे ले रहा है, टाइम दो घंटे, टू आवर। मुझे डिस्टेंस भी दिया हुआ है, टाइम भी दिया हुआ है। मैं यहाँ से क्या निकाल सकता हूँ, स्पीड निकाल सकता हूँ। मैं यहाँ से क्या निकाल सकता हूँ, स्पीड निकाल सकता हूँ। स्पीड इज इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में टाइम, यानी ट्वेंटी अपॉन में टू। डिस्टेंस है टू किलोमीटर, टाइम है, डिस्टेंस है ट्वेंटी किलोमीटर, टाइम है टू आवर, कितना आ जाएगा, टेन आ जाएगा। यानी कि मैं अगर बात करूँ, मैं अगर बात करूँ स्पीड की, तो यहाँ जो मेरा स्पीड आएगा वो क्या आएगा, ten kilometre per hour. Speed कितना आ जाएगा, टेन किलोमीटर पर आवर आ जाएगा। ये तो मैं निकाल लिया मैंने, क्योंकि डाउन स्ट्रीम में, तो डाउन स्ट्रीम में मुझे दिया हुआ था बेटा, कि डाउन स्ट्रीम में मुझे डिस्टेंस बीस किलोमीटर दी हुई थी और टाइम दो घंटे दिया हुआ था। तो डिस्टेंस बीस किलोमीटर है, टाइम दो घंटे है, तो स्पीड आ सकता है। अब प्यारे बच्चों ये स्पीड किसकी है, ये डाउन स्ट्रीम की स्पीड है। और एक चीज़ देखो, speed of boat in down stream, ये, ये भी स्पीड तो है, ये एक्स प्लस वाई के फॉर्म में, ये स्पीड किसकी है, डाउन स्ट्रीम की। ये स्पीड किसकी है, डाउन स्ट्रीम की। तो दोनों डाउन स्ट्रीम के हैं ना, यानी एक्स प्लस वाई बराबर क्या आ जाएगा, टेन, टेन आ जाएगा। एक्स प्लस वाई बराबर क्या आ जाएगा, टेन, क्योंकि इसके साथ भी किलोमीटर रहा होगा, वो लिखना भूल गया, इसके साथ भी किलोमीटर है, यहाँ भी किलोमीटर पर आवर है, तो किलोमीटर पर आवर से किलोमीटर पर आवर कट गया, तो ये भी डाउन स्ट्रीम की स्पीड है, यानी एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टेन आ जाएगी। यानी कि एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी? टेन आ जाएगी। कितनी आ जाएगी? टेन। एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर? टेन आ जाएगी। क्यों आई? क्योंकि सर एक्स प्लस वाई की वैल्यू टेन क्यों आई? क्योंकि सर ये किसकी स्पीड है? ये डाउन स्ट्रीम की स्पीड है, है ना। ये डाउन स्पीड की स्ट्रीम, ये टेन आ गया। अब अप स्ट्रीम की बात करें, वो अप स्ट्रीम में कितना जा रहा है? ये कह रहा है कि अप स्ट्रीम में चार किलोमीटर जा रहा है, कितना घंटा का टाइम ले रहा है? दो घंटे का टाइम ले रहा है। तो अप स्ट्रीम में डिस्टेंस कितना है? चार किलोमीटर। टाइम क्या ले रहा है? दो घंटे का। तो स्पीड इज इक्वल टू क्या होगा? Speed is equal to distance upon में टाइम, तो फोर अपॉन में टू, तो कितना आ जाएगा? टू किलोमीटर पर आवर। क्या आ जाएगा? टू किलोमीटर पर आवर। ये किसकी स्पीड है? ये अप स्ट्रीम की स्पीड है। ये किसकी स्पीड है? ये अप स्ट्रीम की स्पीड है। ये अप स्ट्रीम की स्पीड है। किसकी स्पीड है? ये अप स्ट्रीम की है। और दूसरी ये स्पीड किसकी है? ये है अप स्ट्रीम की। और हम्म, ये अप स्ट्रीम की स्पीड है ना, है ना। ये स्पीड किसकी है? अप स्ट्रीम की है। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये x minus x minus y किसकी स्पीड है? ये अप स्ट्रीम की है। तो यानी ये भी अप स्ट्रीम की स्पीड है, ये भी अप स्ट्रीम की स्पीड है। तो एक्स माइनस वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी? टू। एक्स माइनस वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी? टू। और ये हो जाएगी इक्वेशन फर्स्ट। इक्वेशन फर्स्ट था, इक्वेशन सेकंड था, दो इक्वेशन मिल चुके हैं। तो x plus y equal to ten और x minus y equal to two. चलिए सर इसको करते हैं, x plus y equal to ten और x minus y equal to two, है ना। तो सर यहाँ करते हैं x plus y equal to ten, x minus y equal to two, equation first equation second. हम किससे कर रहे हैं? एलिमिनेशन मेथड से। तो लिख दो by adding, by adding both equation, यानी दोनों इक्वेशन को ऐड कर देंगे तो प्लस का वाई माइनस का वाई कट जाएगा, ठीक है, दोनों प्लस माइनस के हैं। जब ऐसा है तो क्या करेंगे, एक्स में क्या जोड़ देंगे हम, एक्स प्लस एक्स, ये आ जाएगा x plus x, right side क्या है ten plus two, x plus x कितना होगा two x, ten plus two क्या होगा ट्वेल्व, टू मल्टीप्लाई में राइट है ना क्या आ जाएगा डिवाइड में कितनी बार जाएगा टू सिक्स जा, तो बेटा एक्स वैल्यू कितनी आ गई सिक्स आ गई, एक्स वैल्यू कितनी आ गई सिक्स आ गई है। अब एक्स वैल्यू सिक्स आ गई है तो इस वैल्यू को कहाँ पुट कर दो इक्वेशन फर्स्ट में, है ना। तो put the value of x in equation first, तो x plus X plus Y is equal to equation first में क्या है, टेन है, तो एक्स वैल्यू कितनी आएगी sir, six plus Y is equal to four, plus का राइट साइड जाएगा माइनस का हो जाएगा टेन माइनस सिक्स, तो वाई कितना आ जाएगा बेटा, फोर आ जाएगा। एक्स वैल्यू सिक्स आ गई, अब वाई वैल्यू कितना आ गया बेटा, फोर। बेटा एक्स कितना आ गया सिक्स, अब वाई आ गया फोर, है ना। अब दो चीज़ आ गई, तो जो हमने माना था ऐसे कि हैंस एक्स क्या माना था, hence speed of boat in still water, in still water क्या सिक्स किलोमीटर पर आवर। अतः, अतः नाव की चाल ठहरे हुए पानी में या शांत जल में छः kilometre per hour. Hence speed, speed of किसका, करंट बोल सकते हैं, स्ट्रीम बोल सकते हो, speed of current, hence speed of current, current मतलब जो पानी की स्पीड थी वो क्या थी, four kilometre per hour, four kilometre per hour. यानी प्यारे बच्चों इसी के साथ हमारे क्या आ चुका है, यानी कि नाव की स्पीड भी आ चुकी है और नाव की स्पीड भी आ चुकी है और पानी की स्पीड भी आ चुकी है। एक्स की वैल्यू भी आ गई है और वाई की वैल्यू भी आ गई है। ठीक है सर। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर क्या था, जो इसका प्रेजेंटेशन था वही सबसे बड़ी दिक्कत थी, तो वो मैंने ये तो इक्वेशन तो आपको सॉल्व करना आता है, पर सबसे बड़ी जो समस्या थी इसका ये वाला पार्ट था, है ना। ये मैंने आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया था सर बिल्कुल सही तरीके से। उम्मीद है बेटा आपके समझ में ये बहुत अच्छे तरीके से आया होगा। ठीक है, फिर भी कोई डाउट है पूछ लेना, है ना। ये हो गया। चलिए सर इसका करते हैं हम, इसका सेकंड पार्ट सोल्व करते हैं। सर क्वेश्चन नंबर सेकंड का सेकंड पार्ट क्या कह रहा है, two women and five man can together finish and embroidery work in four days, while three women and six men can finish it in three days. Find the time taken by one woman alone to finish work and also then taken by the one woman alone. बच्चों यहाँ पर क्या दिया हुआ है बेटा, इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, टू वुमेन फाइव मैन, यानी कि अगर दो महिलाएँ और पाँच पुरुष किसी काम को एक साथ करते हैं तो कुल कितने दिन लगाते हैं, चार। जैसे मान के चलो कि मैंने, मैंने कहा यार चलो यार हमें मकान में सफेदी करवानी है, तो मैंने कहा अगर दो महिलाएँ थी और पाँच आदमी, दो महिलाएँ और पाँच आदमी अगर सफेदी करने में लग जाएँ तो चार दिन लगाते हैं, ठीक है। जबकि एक दूसरे मकान में, एक दूसरे मकान में उतना ही बड़ा मकान था, अगर तीन महिलाएँ और छह पुरुष हों, अगर तीन महिलाएँ और छह पुरुष लगा दूँ मैं काम करने के लिए तो कितना दिन ले रहे हैं, तीन दिन ले रहे हैं उस वहाँ पर सफेदी करने में। तो मुझे ये बताना है, find the time taken by one woman alone. अगर अगर उसी काम को सिर्फ एक महिला करें, अगर उसी काम को सिर्फ एक महिला करें तो कितना दिन लेगी, और अगर उसी काम को सिर्फ एक आदमी सिंगल करें, मतलब अगर जैसे हाँ, कोई एक बच्चा है अमन नाम का, अगर मैं अमन को बोलूँ भाई अमन तो खुद ही सफेदी करेगा, बस तू ही सफेदी करेगा और कोई सफेदी नहीं करेगा, तो अमन कितना दिन लेगा? अमन मैन है ना, ठीक है। और एक मान के चलो एक बालिका, मान लो कोई सक्सेना नाम की बालिका है, सक्सेना नाम की कोई बालिका है, मैं उसको बोलूँ बेटा तुम्हें सफेदी करनी है अकेला, तो वो अकेला कितना दिन लेगा? मतलब एक महिला कितने दिन में कर पाएगी और एक पुरुष कितने दिन में कर पाएगा। बच्चों यहाँ पर मेरी बात एकदम अपने कान खोल के सुन लो, जो कान है आपके, कि जब भी हमारे ऐसे काम क्वेश्चन आए वर्क वाला, वर्क और टाइम वाला, वर्क वाला क्वेश्चन आए कि चार आदमी किसी काम को पाँच दिन में करता है, जब वर्क वाला क्वेश्चन आए, वर्क और टाइम वाला क्वेश्चन आए ना कभी, या कोई क्वेश्चन आए हमारे पास कि कोई एक पाइप है वो टंकी को भरने में चार दिन लगाता है, जब भी कभी इस तरह का क्वेश्चन आए ना, तो वहाँ पर सबसे पहले हमें एक दिन का या एक घंटे का लेट करना पड़ता है। अगर मुझे वर्क डेज में दिया हो तो मुझे वन डेज का लेट करना है, अगर मुझे वही टाइम घंटे घंटे में दिया हो यानी आवर्स में दिया हो तो मैं एक घंटे का लेट करूंगा पहले। तुम बोलो सर कैसे? देखो पहले बेटे यहाँ पर ना मैंने पता तो मैं तो मान तो लूंगा कि एक आदमी कितने डेज में काम करता है, तो मैं सबसे पहले चलो मैंने मान लिया यहाँ पर कि मैं आंसर लिखूंगा, और हमारे पास यहाँ दो चीज़ें हैं कि एक आदमी उस काम को कितने दिन में करेगा। चलो मैंने मान भी लिया कि महिला है ना, कि let one woman finish the work in days, मतलब कितने डेज में कर रहे हैं मान के चलो, ठीक है। मैंने कहा एक्स डेज लगा मैंने एक्स, हिंदी में क्या लिखेंगे, माना कि एक महिला उस कार्य को एक्स दिन में करेगी, एक महिला उस कार्य को एक्स दिन में करेगी, ये तो मैंने मान लिया, ठीक है, ये महिला का मान लिया मैंने, ठीक है। चलो पहले एक पुरुष का भी मान लेता हूँ, लेट वन मैन अलोन जो भी है ना finish, let one woman finish the work alone, है यहाँ पर, यहाँ पर अलोन पे लिख देना अकेला मतलब ना, let one man finish the work alone, अगर वो अकेला काम करता है तो वाई दिन लेगा। मैंने कहा अगर वो आदमी उस कार्य को अकेला करता है तो एक्स डेज लेगा, और अगर वो मैन, वो अगर महिला, वो महिला उस कार्य को अकेला करती है वो एक्स डेज लेगी, और अगर वो मैन उस कार्य को अकेला करता है तो वाई डेज लेगा, है ना। अच्छा, आदमी एक्स दिन लेता है वाई, और महिला एक्स डेज लेती है, और, और पुरुष वाई डेज ले रहा है।
ये तो हो गया इतने दिन में कर सकते हैं। अब जो मैं बोला था ना कि पहले एक दिन का लेट करेंगे, कि मैंने कहा था ना कि जब भी हमें दिया हो वर्क एंड टाइम वाला, तो पहले हम एक दिन का ये एक घंटे का लेट करते हैं। यहाँ पर तो दिया है कि वो आदमी उस काम को एक्स डेज में करता है, एक्स डेज में कर सकता है। एक्स डेज का मतलब ये हो सकता है, हो सकता है वो आदमी उस काम को दस दिन में करे, हो सकता है औरत है ना, हो सकता है वो महिला उस काम को बीस दिन में करे, हो सकता है वो महिला उस काम को तीस दिन में करे। यहाँ पर मुझे एक डेज का दिया हुआ क्या, वन डेज का दिया हुआ क्या, वन डेज का नहीं दिया, तो मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ लिखेंगे सबसे पहले the one days work of one days work of one women, ये one days work of women कितना, वन अपॉन में एक्स। मैं इसकी बात कर रहा था। सर क्या है ये बेटा, one days work of women. देखो बेटा, जैसे कि यार मैं आपको एग्जांपल लूँ, एक पेज कहाँ गया यार, पेज कहाँ गया, अब मुझे एक पेज लेना पड़ेगा बेटा पहले ना, चलो यहाँ पर, ओहो ये रहा पेज, मान के चलो ये वो पेज है, ठीक है। देखो बेटा क्या कह रहा हूँ, मान के चलो मैंने उन महिला को का, काम करने को कि आप कितने डेज में काम कर सकते हो, मान इस मान इस पार्ट में सफेदी करनी है, तो उन्होंने कहा कि मान के चलो वो, वो इस पूरे सफेदी करने में, यहाँ पर सफेदी करने का काम है, तो इस काम को बीस दिन में कर लेगी, ठीक है। अब मैंने उनसे पूछा आप ये बताओ, आप तो पूरी सफेदी, पूरा सफेदी तो बीस दिन में कर लोगे, पर आप ये बताओ आप एक दिन में कितना पार्ट सफेदी कर लोगे, आप एक दिन में कितना पार्ट सफेदी कर सकते हो? टोटल मैंने कहा कितना दिन लोगे, कह रहे बीस दिन लो, बीस दिन लेंगे। मैंने कहा बताओ एक दिन में कितना कर लोगे, तो बेटा एक दिन में हो सकता है ना कुछ इतना पार्ट करके क्या पता है ना, सफेद भाई इतने पार्ट में सफेद कर पाए क्या पता एक दिन में, या पता क्या पता सिर्फ, सिर्फ, सिर्फ इतना पार्ट कर पाए। तो सबसे पहले हम देखते हैं एक दिन का वर्क, जब ये वर्क एंड टाइम वाला क्वेश्चन आए ना तो पहले एक दिन का देखते हैं। तो जब एक दिन का देखते हैं ना तो यानी वन बाई ट्वेंटी हो जाएगा यहाँ पर। ऐसे ही वो महिला अगर मैं बोलूँ कितना दिन लगाओगे काम करने में, उतना हम एक्स डेज लगाओगे। एक्स मतलब बीस तीस चालीस कुछ भी हो सकता है। तो मैंने कहा वो तो लगा दोगी, पर मैंने कहा ये बताओ कि आप एक दिन में कितना पार्ट वर्क कर सकते हो, वन अपॉन में एक्स। सेम वो आदमी उस काम को फिनिश करने में वाई दिन लेता है, वाई मतलब पंद्रह बीस पच्चीस चालीस पचास कुछ भी हो सकता है। सेम इसका वन वन डे को आप ऐसे ले सकते हो, one day work of man, उस आदमी का एक दिन का काम क्या हो जाएगा, एक बाई वाई हो जाएगा। यानी वो पुरुष, आ, पुरुष का एक दिन का कार्य एक बाई एक्स, महिला का एक दिन, ऐसे ये अच्छा है, महिला का एक दिन का कार्य एक बाई एक्स, पुरुष का एक दिन का कार्य एक बाई वाई। क्योंकि मैंने माना था जो वुमेन है वो टोटल एक्स डे लेगी, टोटल तो एक्स डेज लेगी, पर एक दिन में कितना हिस्सा करेगी, एक दिन में कितना पार्ट करेगी या कितना हिस्सा करेगी, वो वन बाई एक्स करेगी। मेल तो पुरुष जो है, जो मैन है, वो टोटल तो वाई डेज लेता है, कुल बीस दिन लेगा, तीस दिन लेगा, पाँच दिन लेगा, पर एक दिन में कितना हिस्सा कर पाएगा, वन अपॉन वाई पार्ट कर पाएगा। चलो सर ये तो हो गया, यानी इस तरह के क्वेश्चन में पहले चार लाइन तो लिखनी लिखनी पड़ेगी। अब आते हैं क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। अब आते हैं सवाल में क्या कर रहा है, टू वुमेन और five man can finish together work in four days. अच्छा अब ये कह रहा है, ठीक है, अब जो कह रहा है बेटा, अब मैं पहले बात करता हूँ अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। चलो मैं यहाँ अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, सवाल के अनुसार कितने वुमेन है, टू वुमेन है, टू वुमेन प्लस, ये तो मैं समझने के लिख रहा हूँ ऐसे, two women plus five man plus five man plus five man. अगर दो वुमेन और चार, दो महिलाएँ और पाँच पुरुष एक साथ लग जाएँ तो कुल दिन क्या लेती है, चार डे लेती है, कुल लेती है फोर डेज। अब देखो बेटे प्यारे बच्चों, <clears throat> ये हो गया, ठीक है, हो तो गया। अब अगर क्वेश्चन करो मेरे सोल्व, सुनो बेटा, ये टू है ना, तो एक वुमेन का एक डेज, एक डेज का वर्क, एक वुमेन का एक दिन का वर्क कितना है, एक दिन का वुमेन का डब्लू का वन अपॉन मैक्स कितना है, one upon max plus five into एक मैन का एक दिन का वर्क कितना है, वन अपॉन वाई। प्यारे बच्चों से देखो, ये मैंने वुमेन का वन डेज का वर्क लिया, ये मैंने मैन का वन डेज का लिया, तो जो ओवरऑल वर्क आएगा ना वो भी क्या आएगा, वन डेज का तो आएगा, तो ये भी क्या हो जाएगा वन अपॉन में फोर। सर वन अपॉन फोर क्यों है, क्यों बेटा, मैंने वुमेन का भी वन डेज का वर्क लिया, मैन का भी वन डेज का वर्क लिया, तो जो टोटल वर्क, टोटल काम को चार दिन में कर रहे हैं ना, तो, तो ये भी क्या निकलेगा, वन, एक दिन का निकलेगा, ये भी क्या हो जाएगा, इसको भी हमें वन डेज में करना पड़ेगा कन्वर्ट। तो इसको ये टोटल चार दिन दिया हुआ था, तो मैं देखना चाहता हूँ कि एक दिन में कुल कितना हो रहा है, एक दिन में टोटल कितना हो रहा है एक दिन में, तो ये एक दिन में वन बाई फोर पार्ट हो रहा है, है ना। <clears throat> अगर सोल्व करें बेटा, ये, ये आ जाएगा two upon x plus five upon y is equal to one upon में फोर, इक्वेशन फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है। अब बेटा again, again according to question, प्रश्न के अनुसार दोबारा से देखते हैं, तीन महिलाएँ और छह पुरुष, तीन महिलाएँ और छह पुरुष काम को करने में क्या लेते हैं, तीन दिन लेते हैं।
तीन महिलाएँ, थ्री वुमेन, तीन महिलाएँ प्लस चार पुरुष, नहीं तीन महिलाएँ प्लस छः पुरुष, तीन महिलाएँ प्लस छः पुरुष काम को करने में कुल क्या दिन ले रहे हैं? तीन दिन ले रहे हैं। तीन महिलाएँ प्लस छः पुरुष काम को करने में कुल क्या दिन ले रहे हैं? तीन दिन ले रहे हैं। तीन महिलाएँ, तो एक महिला का एक दिन का वर्क, एक महिला का एक दिन का वर्क क्या आता है? एक बाई एक्स प्लस एक पुरुष का एक दिन का काम, एक पुरुष का एक दिन का काम क्या था? वन बाई वाई, तो एम की जगह क्या आएगा? One by Y is equal to, ये भी क्या करना पड़ेगा कि सारा का सारा वन डेज का चल रहा है ना, इसको भी वन डेज में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो थ्री है ना, तो क्या हो जाएगा ये वन अपॉन में थ्री हो जाएगा, है ना, टू हो जाएगा। तो ये थ्री अपॉन में एक्स हो जाएगा sir, six into y, y six upon y हो जाएगा, और ये हो जाएगा वन अपॉन में थ्री, ठीक है। तो एक अभी मत मानो, इक्वेशन टू मानो, क्या हो जाएगा इक्वेशन सेकंड हो गया। अब चलिए सर इस इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को नेक्स्ट पेज में सोल्व करते हैं। चलिए सर ये हो गया। अब एक काम करते हैं बच्चों, इनको दोनों को सॉल्व करते हैं, ठीक है। देखो अभी अपॉन मैक्स वाले हैं ना, तो ऐसे क्वेश्चन आपने 3.6 में ही किए हैं, तो क्या लेट करेंगे, वही लेट वन अपॉन एक्स को क्या लेट कर लेंगे u, and one upon y को क्या लेट कर लेंगे वी, है ना। तो अगर ये वन अपॉन एक्स को you, you let हो गया, तो ये क्या, ये क्या बन जाएगा सर, ये हो जाएगा टू you, ये क्या हो जाएगा plus five v is equal to क्या हो जाएगा वन अपॉन में फोर। सेम ये क्या हो जाएगा, वन अपॉन एक्स को you let किया ना, तो ये हो जाएगा क्या three u plus six v is equal to क्या हो जाएगा वन अपॉन में थ्री। तो इक्वेशन फर्स्ट मान के चलो, सेकंड हमारे पास है, है ना। आप क्या करो सर, कुछ सोल्व कर लो सर इसको, कि वी वाले को कॉल कर लो। मान लो कि मैं इसको एलिमिनेशन मेथड सोल्व कर रहा हूँ, तो इसको किससे मल्टीप्लाई कर दो, ऊपर वाले को सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो और नीचे वाले से फाइव से, क्योंकि फाइव को सिक्स से करोगे थर्टी हो जाएगा और सिक्स को फाइव से करोगे ये थर्टी हो जाएगा। तो इक्वेशन फर्स्ट को सिक्स से मल्टीप्लाई करना ना, क्या होगा सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स फाइव जा थर्टी, और ये हो जाएगा सिक्स अपॉन में फोर। इक्वेशन तीन आ जाएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव सिक्स जा थर्टी और फाइव अपॉन में थ्री, क्या हो जाएगा इक्वेशन फोर हो जाएगा। तो ये भी थर्टी भी, ये भी थर्टी भी, जब भी ऐसा होता है ना तो इन्हें हम माइनस करते हैं, तो माइनस मतलब साइन चेंज हो जाते हैं सबके, है ना। तो ये सब माइनस लिखना पड़ता है, चलो लिख दो, subtract Equation four from third, समीकरण चार को तीन में से घटाने पर प्लस की जगह माइनस आ जाएगा, प्लस की जगह माइनस आ जाएगा और प्लस की जगह क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा। तो थर्टी we plus का थर्टी we minus का cancel, twelve u minus fifteen u is equal to six upon four minus five by three. Sir twelve u में से फिफ्टीन you घटाओ कितना आएगा सर, माइनस का थ्री you आएगा। सर देखिए फोर को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से तो कितना आएगा सर, देखो सोल्व करने का तरीका यही तो एक एलसीएम में ले सकते कोई दिक्कत नहीं है। तो फोर थ्री जा कितना आएगा, ट्वेल्व आएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, सिक्स थ्री जा एटीन माइनस फोर फाइव जा twenty, minus three u is equal to, but eighteen में से घटाओगे ट्वेंटी कितना आएगा सर, ये आएगा माइनस का टू अपॉन में ट्वेल्व, माइनस का three u is equal to sir two one जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन अपॉन में सिक्स। और प्यारे बच्चों माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, तो क्या आएगा, three u is equal to one by six आ जाएगा सर। थ्री मल्टीप्लाई में और राइट साइड जगह क्या हो जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा ना, है ना, तो ये हो जाएगा u is equal to one upon में थ्री इंटू सिक्स। तो यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर, वन अपॉन में एटीन। बट you की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन अपॉन में एटीन आ जाएगी। अब यू की वैल्यू वन अपॉन में एटीन आ गई ना, तो यहाँ देखो साइड में कर लेते हैं, इस यू की वैल्यू को देखो बेटा, इस यू की वैल्यू को क्या करो, इस यू की वैल्यू को या तो इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर देते हैं, या इस यू की वैल्यू को या तो इक्वेशन फर्स्ट को पुट कर देते हैं या इक्वेशन सेकंड में, है ना। तो मैं पुट कर रहा हूँ, मान के चलो किसमें, फर्स्ट में, put the value of u in equation first. Equation first क्या है सर, टू अपॉन में एक्स प्लस फाइव अपॉन में वाई इज इक्वल टू क्या है, वन अपॉन में फोर। यहाँ पर x u, oh sorry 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 <laughs> मैं गलत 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 पुट कर दिया ना, सॉरी। इक्वेशन फर्स्ट क्या था मेरे पास, तो वहाँ भी था, ये था ना, गलत पुट करते, ये टू you था, क्या था, टू you था, टू you है, अब फाइव भी है, क्या है यहाँ पर ना, two u plus five b, two u plus five b है ना, यू भी में करना है, two u plus five b equal to one by four. तो यू की जगह कितना आएगा, वन बाई एटीन आएगा, तो यू की जगह वन बाई एटीन आएगा, प्लस का five b equal to one by four. Sir two one जा टू, टू सिक्स जा टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन, तो वन अपॉन नाइन आएगा, plus five b equal to one upon में फोर।
सर प्लस का है, right side, right hand side जगह माइनस का हो जाएगा। नाइन we equal to कितना आएगा, one by four minus one by nine. Five v equal to क्या होगा सर, सोल्व करो, फोर को नाइन से करो, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स। अब इन्हें क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, नाइन का वन से मल्टीप्लाई करेंगे नाइन आएगा, माइनस फोर को वन से मल्टीप्लाई करेंगे फोर आएगा। Five v is equal to nine में से लेस करोगे फाइव तो बता कितना आएगा, फाइव ही आएगा, अपॉन में थर्टी सिक्स। तो प्यारे बच्चों हम फाइव से फाइव सीधा कैंसिल कर सकते हैं, फाइव से फाइव कैंसिल, कितना बचा we is equal to क्या बच जाएगा यहाँ पर वन, we is equal to आएगा वन अपॉन में थर्टी सिक्स। वी की वैल्यू क्या आ गई one by thirty six, U की वैल्यू क्या आ गई वन अपॉन में एटीन, दोनों की वैल्यू आ गई है। अब सर दोनों की वैल्यू आ गई है तो हमें तो सर क्या निकालना है, हमें तो निकालना है एक्स और वाई के वैल्यू। हमें क्या निकालनी है एक्स और वाई के वैल्यू। तो you one upon में एटीन आया, we one upon thirty six आया, कोई दिक्कत नहीं बेटा, इसको आगे ऊपर स्पेस साइड में स्पेस है यहाँ पर सोल्व कर लेते हैं ना, स्पेस है यहाँ पर, यहाँ पर सोल्व कर लेते हैं इसको, ठीक है। तो देखो बेटा हम जानते हैं कि हमने वन अपॉन एक्स को क्या लेट किया था, हमने वन अपॉन एक्स को क्या लेट किया था, you let किया था, और वन अपॉन वाई को क्या लेट किया था, वी लेट किया था। वन अपॉन एक्स ये था, यू की वैल्यू कितनी आई है, यू की वैल्यू आई वन अपॉन में एटीन। आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, एक्स को वन से मल्टीप्लाई करेंगे एक्स आएगा, एटीन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे एटीन आएगा, वन अपॉन वाई। बेटा वी की वैल्यू कितनी आई है वन अपॉन थर्टी सिक्स, यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, अगर वाई को वन से मल्टीप्लाई करेंगे वाई आएगा, थर्टी सिक्स को वन से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी सिक्स आएगा, एक्स की वैल्यू एटीन आ गई, वाई की वैल्यू थर्टी सिक्स आ गई। अब बच्चों यहाँ पर हमने एक्स क्या माना था कि, आ, पुरुष मेल कितने डेज में काम करता है, तो लिख देंगे जो भी है, हैंस है ना कि वन मतलब वुमेन जो मतलब मैन होगा, पूरा लाइन लिखनी है, तो मैं यहाँ पर शॉर्ट में लिख रहा हूँ, आपको ऐसे लिखना है कि हैन हैंस वन, एक्स मैंने क्या माना था बेटा, एक्स जो माना था मैंने यहाँ पर, मैंने मैन माना था कि यहाँ पर एक्स इक्वेशन में अगर देखें वुमेन, अच्छा क्या माना था बेटा मैंने यहाँ पर एक्स मैंने वुमेन माना था, अच्छा चलो कोई एक्स मैंने वुमेन माना था, तो हैंस वन वुमेन आपको लिखना है हैंस पूरा, hence one women finish the work in eighteen days and hence one man finish the work in thirty six days. यानी कि जो वुमेन है, ठीक है जी, एक है ना, एक वुमेन मैंने एक वुमेन सर कितने, कितना डेज ले रही है, है ना, आ, सर वो ले रही है कि क्या डेज, एटीन डेज, और मैन ले रहा है थर्टी सिक्स डेज, ठीक है सर। तो ये वुमेन ले रही कम दिन, आदमी ज़्यादा दिन ज़्यादा दिन ले रहा, क्या बात है। ठीक है सर, तो इसी के साथ हमारा ये क्वेश्चन, कौन सा क्वेश्चन सर, आ, इसका कौन सा क्वेश्चन था हमारे, सेकंड क्वेश्चन था ना, सेकंड पार्ट था, फिनिश, फिनिश होता है बेटा। ठीक है, तो चलिए सर बढ़ते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ। चलिए सर अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड का थर्ड पार्ट। क्या कह रहा है बेटा, Ruhi travels thirty three hundred kilometre to her home partly by train and partly by bus. She takes four hours. If she travels sixty kilometre by train and remaining by bus, she travels hundred kilometre by, अच्छा, if, if she travel hundred kilometre by train and remaining by bus, she takes ten minute longer the longer, है ना। Find speed of train, speed of separately. तो बेटा क्वेश्चन क्या कह रहा है, कोई रूही नाम के बालिका है, takes travel three hundred kilometre to her home to her home, है ना। और ये बोला गया कि Ruhi travel three hundred kilometre to her home, मतलब देखो उसको अपने घर से, मान लो अपने घर से जाना बिहार, मान के चलो उस बालिका को दिल्ली से जाना है बिहार, दिल्ली से कहाँ जाना, वो बिहार जाना चाहती है बालिका, तो कितना किलोमीटर, किलोमीटर का डिस्टेंस है, तीन सौ किलोमीटर का डिस्टेंस है। ठीक है, home partly by train and bus, यानी कि कुछ डिस्टेंस हो जाती है, कुछ डिस्टेंस वो बस से जाती है और कुछ डिस्टेंस है ना किस जाती है, ट्रेन से जाती है। मतलब अगर उसका, उसका घर मान के चलो टोटल दिल्ली से बिहार तीन सौ किलोमीटर है, तो आधा, अब जा, ऐसे तो होगा नहीं कि वो ट्रेन से यात्रा करे, यात्रा करेगी, मतलब आधी यात्रा टोटल तीन सौ किलोमीटर की यात्रा में से आधी यात्रा वो ट्रेन से करेगी, आधी यात्रा वो बस से करेगी, तो कुल तीन सौ किलोमीटर जाना उसको, तो, तो to her home partly by train and partly by bus, मतलब आधा हिस्सा, कुछ यात्रा ट्रेन से, कुछ यात्रा बस से, पर टोटल कितना करेगी, तीन सौ kilometre. She takes four hours, वो टोटल कितना घंटे लेगी, चार घंटा। टोटल कितना घंटा लेगी वो, चार घंटे का टाइम लेगी। मतलब दिल्ली से बिहार जाना, अच्छा अच्छा हाँ, दिल्ली से बिहार जाने में क्या करेगी, टोटल कितना घंटा लेती है, चार घंटे का टाइम लेती है। She takes four hours, total चार घंटे का टाइम लेती है वो। If she travel sixty kilometre by train, यानी कि अगर टोटल तीन चार घंटे का उसका रास्ता है घर से लेकर दिल्ली से लेकर बिहार तक, अगर साठ किलोमीटर की दूरी, साठ किलोमीटर का डिस्टेंस किससे ट्रेवल करती है, ट्रेन से, एंड रिमेनिंग बाई बस, बाकी बचा हुआ कितना बचा, अब तीन सौ में से अगर साठ किलोमीटर ट्रेन से जाती है तो बाकी कितना बच गया, <clears throat> दो सौ चालीस, बाकी क्या बच गया, टू फोर्टी किलोमीटर बच गया। तो वो किससे जाएगी, वो जाएगी बस से, है ना, वो जाएगी कितना, बस से जाएगी। ठीक है सर, अब बात करते हैं इसी क्वेश्चन की एंड रिमेनिंग बाई बस। अच्छा, अब अग, इसी क्वेश्चन का जो अगला पार्ट है, दिल्ली से बिहार तीन सौ किलोमीटर को उसको जाना है, है ना। अच्छा, If she travel hundred kilometre by train, अगर वो ट्रेन से कितना जाती है, हंड्रेड किलोमीटर जाती है। अगर इस बार ट्रेन से कितना जा रही है, ट्रेन से कितना जा रही है वो, ट्रेन से कितना जा रही है हंड्रेड किलोमीटर, तो बाकी कितना बचा, अरे तीन सौ में से घटा दो सौ, कितना बचा दो सौ किलोमीटर। तो दो सौ किलोमीटर किससे जाएगी, बस से, है ना। तो if she, if she travel hundred kilometre by train and remaining by bus, remaining कितना बचा, दो सौ तो बचा, तो टोटल तीन सौ जाना था, सौ जा चुकी थी, दो सौ तो बचा। If she travel hundred kilometre by train and remaining by bus, she takes ten minute longer, तो दस मिनट वो ज़्यादा लेगी। मतलब पहले वो चार घंटा ले रही थी टाइम, पहले दिल्ली से बिहार जाने में चार घंटा ले रही थी, अब लेगी वो दिल्ली से बिहार जाने में चार घंटा लेगी, प्लस दस मिनट और एक्स्ट्रा लेगी। चार घंटे का टाइम तो लेगी, प्लस दस मिनट का टाइम और एक्स्ट्रा लेगी। ये तो हो गया। हमें बताना है find the speed of train, कि ट्रेन की स्पीड क्या होगी और बस की स्पीड क्या होगी। बताओ ट्रेन की स्पीड क्या है और बस की स्पीड क्या है, ये बताना है। देखो बेटा, पूरे क्वेश्चन का जो, अ, एकदम जो खाका है वो मैंने यहाँ पर तैयार कर दिया है कि दिल्ली से बाहर बिहार जाने में टाइम तो चार घंटे का लेगी, कितना डिस्टेंस करेगी तीन सौ किलोमीटर, उसमें भी साठ, साठ किलोमीटर ट्रेन से और दो सौ चालीस किलोमीटर बस से। अगर वो अगले दिन या अगली बार जाना उसको दिल्ली से बिहार ही है, जाना उसको तीन सौ किलोमीटर ही है, पर अगर सौ किलोमीटर जाती है ट्रेन से और बीस दो सौ किलोमीटर जाती है बस से, है ना, तो चार दस मिनट एक्स्ट्रा लेगी। आप बताना speed of train, speed of bus. अब आप जानते हो दो हमें यहाँ पर लीनियर इक्वेशन two variable है, तो दो चीज़ हमारे पास है, लेट कर लो कि ट्रे-, एक को ट्रेन की स्पीड लेट कर लो, एक को बस की स्पीड लेट कर लो, ठीक है। चलिए सर ऐसे कर लेते हैं, ठीक है जी। तो let, let speed of, let speed of train, let speed of train, train की स्पीड, जो ट्रेन है ना, ट्रेन की स्पीड किसमें होगी, किलोमीटर पर आवर है ना, इसमें दी गई है। Let speed of train kilometre per hour, per hour में क्या मान ली, एक्स। मान ला कि, माना कि नाव की चाल X. Let speed of bus, speed of bus किसमें, किलोमीटर पर आवर में, क्या मान लिया, वाई मान लिया। नाव की चाल एक्स है, बस की चाल वाई है। नाव की चाल एक्स है, बस की चाल वाई है। अब प्यारे बच्चों, अब यहाँ पर ना, अब यहाँ पर ना, यहाँ पर थोड़ा सा दिक्कत, जो स्पीड टाइम स्पीड वाला क्वेश्चन, स्पीड टाइम वाले क्वेश्चन होता है ना, बच्चे वहाँ समझ नहीं पाते कि उसको किस इसमें करना है, कि यहाँ पर टाइम को फॉर्मूला लगाना है, डिस्टेंस का फॉर्मूला लगाना है या स्पीड का फॉर्मूला लगाएं। यार मैं देख रहा हूँ यहाँ पर मुझे टाइम भी दिया हुआ है, टोटल टाइम है चार घंटे, यहाँ पर ज़्यादा लग रहा है, टोटल, टोटल दिन डिस्टेंस तीन सौ किलोमीटर है। अब स्पीड मुझे दे दी गई है, यार किसका फॉर्मूला लगाएँ कि मुझे पता चल जाए, ये हो जाए।
अब मैं बात करूँ, अब एक चीज़ देखो, मैं बात करूँ, क्या मुझे दोनों की स्पीड दे रखी है? ट्रेन की स्पीड भी और बस की स्पीड भी। हाँ दोनों की स्पीड मुझे दे रखी है। क्या मेरी बात ध्यान से सुनो, क्या मुझे ट्रेन की स्पीड बस की स्पीड दे रखी है? हाँ ट्रेन की स्पीड भी एक्स है, बस की स्पीड एक्स है, दोनों की अलग अलग स्पीड दे रखी है मुझे। चलो यार, क्या मुझे दोनों से कितना किलोमीटर जा रहे हैं, ट्रेन से किलोमीटर कितना किलोमीटर गया, बस से कितना गया, ये दे रखा है? हाँ ये दे रखा है, ट्रेन से कितना गया, बस से कितना गया, ट्रेन से कितना गया, बस से कितना गया, ये दे रखा है। क्या मुझे ये दे रखा है कि ट्रेन से जाने में कितना घंटा लिया और बस से जाने में कितना घंटा लिया? बच्चे कह रहा हाँ दे रखा है। अरे नालायक, वो टोटल टाइम दे रखा है, वो टोटल टाइम दिया हुआ है भैया, ये नहीं दिया कि ट्रेन से कितना टाइम लेता है और बस से कितना टाइम लिया, ये दिया हुआ है नहीं। चलो भैया सवाल हो गया, यानी कि यहाँ पर लगेगा टाइम नहीं, टोटल टाइम दिया हुआ है, पर क्या इंडिविजुअल का टाइम दिया हुआ है कि ट्रेन से कितना घंटा लेता जाने में, बस से कितना घंटा लेता, लेता जाने में, ये नहीं दिया है ना, तो यही लगाओ। तो प्यारे बच्चों देखो, प्यारे बच्चों ऐसा देखो यहाँ पर कि स्पीड इज इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में टाइम, क्या होता है डिस्टेंस अपॉन में टाइम। और अब भैया फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए बेटा, चाल बराबर दूरी बटे समय, और अगर टाइम निकालना है तो टाइम इज इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन में speed, time is equal to होता है डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। तो sir time is equal distance upon में स्पीड होता है, तो मैं बात कर रहा हूँ केस फर्स्ट की, केस फर्स्ट की सब, सब कुछ मैंने यहाँ लिख दिया था, ये केस फर्स्ट है मेरे पास, ये है केस फर्स्ट। मैं केस फर्स्ट की बात कर रहा हूँ यहाँ पर। अब एक चीज़ देखो बेटा, यानी कि अगर मैं बात करूँ तो जब वो, जब वो किससे गया, वो जब वो बंदा, अ, ट्रेन से गया तो वहाँ पर उसने कुछ टाइम, टाइम लिया होगा, तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ time of train, time of train plus case first देखो, time of train plus time of bus. कुछ टाइम उसने क्या लिया, ट्रेन से लिया, कुछ टाइम उससे बस, बस से लिया होगा, तो बराबर क्या होगा, टोटल टाइम आएगा। तो टोटल टाइम कितना होगा, चार होगा। टोटल टाइम कितना होगा, चार ही तो होगा। केस फर्स्ट मतलब इस ये वाला केस, अरे कुछ टाइम उसने ट्रेन से लिया, कुछ टाइम उसने बस से लिया, पर टोटल दोनों का टाइम मिलाकर क्या लिया, चार। यानी यहाँ पर टाइम को फॉर्मूला लगाएंगे, टाइम इज इक्वल होता है डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। देखो प्यारे बच्चों, अब मैं जो टाइम निकालूंगा, मैं पहले किसका टाइम निकालूंगा, मैं पहले निकालूंगा टाइम किसका, अ, ट्रेन का। तो टाइम बराबर मैं किसके लिए, मैं किसके लिए कर रहा हूँ, सिर्फ ट्रेन के लिए बात कर रहा हूँ अभी मैं, ट्रेन की। तो टाइम इज इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। ट्रेन से कितना गया, ट्रेन से गया साठ, ट्रेन से गया साठ, और उसी ट्रेन की स्पीड क्या आती, उसी ट्रेन की स्पीड थी एक्स, तो साठ अपॉन में क्या आ जाएगा एक्स, साठ अपॉन में क्या आ जाएगा एक्स। तो समझे नहीं। देखो प्यारे बच्चों, अगर ट्रेन का टाइम और बस का टाइम दोनों को जोड़ दे, चार घंटे आएगा। हाँ सर आएगा। सर ये क्या किया तो टाइम को अगर मुझे टाइम निकालना है तो टाइम का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, ठीक है। तो डिस्टेंस अपॉन में स्पीड होता है, तो मैं क्योंकि यहाँ पर ट्रेन का कर रहा हूँ तो डिस्टेंस भी ट्रेन की आएगी और स्पीड भी ट्रेन की आएगी। तो ट्रेन का डिस्टेंस कितना था, ट्रेन से गया साठ, साठ अपॉन में स्पीड भी किसकी आएगी, ट्रेन की आएगी। ट्रेन की स्पीड कितनी, एक्स प्लस। सर वही ट्रेन टाइम किससे, बस से कितना टाइम लिया उसने, बस, तो बस से कितना टाइम लिया, टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, यानी कि दूरी अपॉन में चाल, समय बराबर दूरी अपॉन में चाल। ऊपर, ऊपर किसका टाइम आएगा, ऊपर है ना, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड होता है, तो डिस बस की बात हो रही है तो डिस्टेंस भी किसकी आएगी, बस की। तो बस से कितना डिस्टेंस लिया, 240। तो टाइम इक्वल डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, तो बस की डिस्टेंस कितनी आ गई, 240। तो स्पीड भी किसकी आएगी, स्पीड बस की आएगी। तो बस की स्पीड क्या आती है, वाई, तो अपॉन में y is equal to four. ये बन जाएगा इक्वेशन फर्स्ट। चलो मैं केस टू को यही यहीं पे यहीं पे कर देता ना, केस टू यहीं कर देता हूँ मैं, केस सेकंड, केस सेकंड, जिसको यहाँ नहीं आया वो केस सेकंड में समझ लो। वही सेम लिखना है कि अगर हम ट्रेन से कितना गया और बस से कितना गया, अगर दोनों टाइम को जोड़ दें तो टोटल टाइम आ जाएगा, यानी time of train, time of train plus time of bus, तो कितना लिया, चार घंटे दस मिनट, <laughs> चार घंटे दस मिनट, ठीक है, है ना। सर टाइम किसका, ट्रेन का, तो टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। तो यहाँ पर मैं किसका लूंगा, ट्रेन का लूंगा, जो भी लूंगा। तो ट्रेन से कितना गया, सौ, और स्पीड, ट्रेन की स्पीड क्या आती है, X plus T time of bus, तो टाइम का निकालना ना, तो टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। तो सर देखो बस से कितना डिस्टेंस कवर किया, 200, और बस की स्पीड कितनी है, वाई। अब प्यारे बच्चों यहाँ एक, एक चीज़ देखो थोड़ा सा, यहाँ पर ना चार घंटे तो आएगा आएगा, मतलब दस मिनट है ना, इस मिनट को भी किसमें बदलना, घंटे में, पूरे पूरा आवर चल रहा है बेटा ये दस मिनट है ना, तो मिनट्स को भी आवर में चेंज करो तो टेन अपॉन में कितना आ जाएगा, सिक्सटी आ जाएगा। सर मिनट के अपॉन में साठ क्यों रखा, ये मिनट मिनट में था, इसको आवर में चेंज करने के लिए, घंटे में चेंज करने के लिए क्या किया, सिक्सटी से डिवाइड कर दिया, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया। थोड़ा सा और अगर मैं एक्स्ट्रा करके दिखाऊं यहाँ पर, तो hundred X plus two hundred Y, देखो बेटे इसको अगर सॉल्व करते हैं, जिसका अपॉन में कुछ नहीं होता है ना, क्या हो, चलो मैं एक कर ही देता हूँ इसको, फोर अपॉन में वन और वन अपॉन में सिक्स। अब मैं इसको डायरेक्ट सॉल्व कर रहा हूँ बेटा, सीधा लास्ट क्वेश्चन में यही बना रहा हूँ, हंड्रेड अपॉन में X plus two hundred upon Y, और अगर इसको सॉल्व करें ना, इसको सॉल्व करें, देखो सिक्स इंटू वन क्या आएगा, सिक्स, ठीक है। और देखो सिक्स फोर ट्वेंटी फोर और वन इंटू वन, तो छः जगह चौबीस क्या है पच्चीस, एक सोल्व इसको ऐड करोगे ना क्या आ जाएगा ट्वेंटी फाइव बाई सिक्स, क्या आ जाएगा twenty five by six, equation two, क्या हो जाएगा इक्वेशन टू हो जाएगा। तो हंड्रेड अपॉन में एक्स और two hundred upon Y is equal to twenty twenty five by six, ये हमारा हो जाएगा इक्वेशन नंबर टू। अब चलिए सर इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन सेकंड को सोल्व करते हैं। ठीक है सर, ये दोनों इक्वेशन हमारे पास ये थे, और चलिए सर इसको सोल्व एक बार कर लेते हैं, दोनों इक्वेशन यही ना, कोई गलती नहीं राइट डाउन करना, ठीक है ठीक है। तो प्यारे बच्चों वही अभी अपॉन में एक्स आ रहा है, अपॉन में वाई आ रहा है, तो आप लोग जानते हैं क्या लेट करना पड़ता है कि let one upon x is equal to u and one upon y is equal to v. तो वन अपॉन एक्स को अगर you let करेंगे तो ये क्या हो जाएगा सिक्सटी यू हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा टू हंड्रेड फोर्टी वी, और ये फोर तो है ही, ठीक है। अच्छा ये क्या है, अगर सिक्सटी हंड्रेड अपॉन एक्स को किससे मल्टीप्लाई करेंगे हम, आ, ये वन, वन अपॉन एक्स को हमने यू माना है ना, ये क्या हो जाएगा hundred u plus two hundred v is equal to twenty five by six, equation two हो जाएगा। प्यारे बच्चों इक्वल तो करना पड़ेगा, अगर मैं एलिमिनेशन मेथड सॉल्व करूं तो क्या करें, <laughs> किसको इक्वल करें, यू वाले को, एक काम करो ना, इसको किससे मल्टीप्लाई कर दो, इसको कर दो टेन से, इसको कर दो सिक्स से, ऊपर वाले को कर दो टेन से मल्टीप्लाई, नीचे वाले को कर दो सिक्स से, उसको उससे एक तीर से दो निशाने हो जाएंगे। तो ऊपर वाले को टेन से मल्टीप्लाई करो कितना हो जाएगा, क्या six hundred u plus twenty four hundred v is equal to forty, ये क्या हो जाएगा सिक्स हंड्रेड you plus छः दूनी बारह, बारह सौ वी, और इसको सिक्स से करोगे ना मल्टीप्लाई तो सिक्स सिक्स क्या हो जाएगा कैंसिल, क्या बचेगा ट्वेंटी फाइव बचेगा। इक्वेशन थर्ड होगा, इक्वेशन फोर्थ होगा। क्या करेंगे इक्वेशन थर्ड में से इक्वेशन फोर्थ माइनस कर देंगे, समीकरण तीन में समीकरण चार घटा देंगे, सबके साइन चेंज हो जाएंगे, प्लस की जगह माइनस, प्लस की जगह माइनस, प्लस की जगह माइनस, तो प्लस माइनस कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा बारह सौ में से घटाओगे तो चौबीस सौ we minus बारह सौ वी क्या आएगा चालीस माइनस पच्चीस। सर कितना आएगा ये, ये आएगा twelve hundred v equal to कितना आएगा बेटा, ये आएगा फिफ्टीन, है ना, we equal to कितना आएगा फिफ्टीन अपॉन में ट्वेल्व हंड्रेड। सर आप लोग जानते ही हो कि फिफ्टीन का डिवाइड फिफ्टीन एट जा पंद्रह अट्ठा एक सौ बीस, वन अपॉन में एटी आ जाएगा ना, पंद्रह अट्ठा एक सौ बीस, तो वन अपॉन में एटी आ जाएगा। तो जो वी की वैल्यू आई इसे कहाँ पुट कर दो, इसे इस वाले इक्वेशन फर्स्ट में सेकंड में कहीं पुट कर दो। तो मैं पुट कर रहा हूँ मान लो किस में, फर्स्ट में, तो लिख दो Put the value of v in equation first. V का मान समीकरण एक पर रखने पर, तो समीकरण एक क्या है यहाँ पर, साठ यू प्लस दो सौ चालीस वी बराबर चार, sixty u plus two forty v equal to four. Sixty u की वैल्यू पता नहीं है, टू फोर्टी अपॉन वी है ना, तो वी की जगह कितना आएगा, वन अपॉन एटी आ जाएगा, तो वन अपॉन एटी आएगा इक्वल टू चार दिया हुआ, ठीक है। Zero zero cancel, sixty u कितना बचेगा बेटा, एट एट थ्री था ट्वेंटी फोर, आठ था चौबीस, प्लस का तीन बचेगा इक्वल टू चार बचेगा। सिक्सटी यू इक्वल टू ये प्लस का है और राइट साइड का क्या हो जाएगा, माइनस का। सिक्सटी यू इक्वल टू क्या आएगा, फोर में से घटाओगे थ्री, वन आएगा, ये मल्टीप्लाई में तो राइट साइड क्या हो जाएगा, डिवाइड में, तो वन अपॉन में सिक्सटी। यू की वैल्यू क्या आ गई sir, one by sixty. V की वैल्यू आ गई, यू की वैल्यू आ गई है। क्या करो, अब हम लोग जानते हैं कि वन अपॉन एक्स को हमने यू लेट किया था और वन अपॉन वाई को हमने वी लेट किया। वन अपॉन यू की वैल्यू कितनी आई है सर, वन अपॉन यू की वैल्यू वन अपॉन सिक्सटी आई है। वन अपॉन वी की वैल्यू क्या है सर, वन अपॉन में एटी आई है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं आप, एक्स को वन से मल्टीप्लाई करेंगे एक्स आएगा, सिक्सटी को वन से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी आएगा, वाई को वन से मल्टीप्लाई करेंगे वाई आएगा, एटी को वन से मल्टीप्लाई करेंगे एटी आएगा, है ना। तो सर ये हमारे दोनों वैल्यू आ चुके हैं। तो सर ये हमने क्या माना था, ये हमने माना था यार एक्स हमने क्या लेट किया था, स्पीड ऑफ ट्रेन, तो हैंस जो भी है, हैंस स्पीड ऑफ ट्रेन ना, speed of train, speed of train किसमें, किलोमीटर पर आवर में कितनी आई है सर, साठ, और हैंस स्पीड ऑफ बस वो उसको हमने वाई माना था, तो किलोमीटर पर आवर में कितनी आ जाएगा सर, एटी आ जाएगी। तो ट्रेन की स्पीड एक्स आ गई और बस की स्पीड सर क्या आ गई, वाई आ गई। ठीक है सर, इसी के साथ ये हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड का थर्ड पार्ट भी एंड होता है और एक्सरसाइज 3.6 भी एंड हो जाती है। ठीक है सर, नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे थ्री पॉइंट सेवन के कुछ न्यूमेरिकल के साथ। 3.7 में से ऑप्शनल है पर हम कराएँगे उसको, वो एग्जाम में वहाँ से क्वेश्चन आ जाते हैं। चलिए सर, मिलेंगे नए लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।